Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। ये वीडियो लेक्चर हमारा किस बारे में होने जा रहा है, क्योंकि लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट हमने खत्म कर लिया है, उसके एम सी क्यूज तक हमने सॉल्व कर लिए हैं। तो अगर आपका वो एक्ट रह गया हो तो आप हमारी पुरानी प्लेलिस्ट में जाके उन वीडियोस को देख के अपनी तैयारी को और ज्यादा मजबूत कर सकते हैं और उस वीडियोस को रेफर करके आप अपने नोट्स या जो भी आपकी तैयारी है आप उसको कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आज का हमारा टॉपिक किस बारे में होगा सर? तो आज हम वीडियो बना रहे हैं अपने Law Simplified सीरीज में, जिसमें हम जो हमारे कॉम्प्लेक्स लीगल टॉपिक्स होते हैं, कॉम्प्लेक्स लीगल इश्यूज होते हैं, उनको डिकोड करते हैं और बड़ी आसान तरीके से समझते हैं। आज का हमारा टॉपिक किस बारे में है? आज हम एक ऐसे टॉपिक को कवर करेंगे जिसको नॉर्मली हम सी आर पी सी पढ़ने की शुरुआत में पढ़ तो लेते हैं और हमें लगता है कि हमें समझ में भी आ गया, और हम तैयारी के समय उसको रेफर नहीं करके ये मान के कि हम उसके लिए तैयार हैं, लेकिन जब हम क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हैं, जब हम जाके क्वेश्चंस को टिक करने की कोशिश करते हैं, तो जो माइन्यूट्स हैं इसके उसको हम भूल जाते हैं। एक बड़ी सिली मिस्टेक करके हम उन क्वेश्चंस को गलत कर देते हैं। तो आज हम उस टॉपिक को कोशिश करेंगे कि एक टेबुलर फॉर्म में आपके दिमाग में स्टोर करवा दें, ताकि अगर इस वीडियो को आप देख लें तो आपके दिमाग में ये स्क्रैच से स्टोर हो जाए और दोबारा आपको कभी इस टॉपिक पर डाउट ना आए। तो सर आपने जो इतनी सारी बातें बताई, आज हम कौन से टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं? आज हम बात करेंगे different type of criminal courts in the C R P C, और उसके साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि कौन सा कोर्ट कितनी सेंटेंस को पास कर सकता है। बेसिक है, लेकिन कभी कभी हम भूल जाते हैं या एरर कर देते हैं, और उसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी मैं आपसे पूछूंगा जो आपको समझ में आएगा कि हाँ अगर ये सवाल आता तो शायद मैं अटेम्प्ट गलत कर देता आंसर को। तो चलिए जल्दी से देखते हैं कि different type of criminal courts क्या हैं, फिर वो कौन सी सजाएं दे सकते हैं, और उसके साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि वो कौन सी सजाएं कौन से सेक्शन के बेस में देंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम क्रिमिनल कोर्ट्स के हायरार्की के बारे में बात करें तो कौन कौन से क्रिमिनल कोर्ट्स हमें पता है? सबसे पहले तो सबसे एपेक्स कोर्ट कौन सी हमारी कंट्री की? सुप्रीम कोर्ट, तो ये हमें पता है सर। उसके बाद कौन आता है? हाई कोर्ट, ये भी हमें पता है सर। उसके बाद आता है सेशन कोर्ट, ये भी हमें पता है। लेकिन यहाँ पे पता करने वाली चीज कौन सी है कि सेशंस कोर्ट किन जजेस से बना होता है? एक सेशन जज से और एडिशनल सेशन जज से। अब यहाँ पे बच्चों को कंफ्यूजन है कि सेशन जज और एडिशनल सेशन जज दोनों कैसे? जैसा कि आपको पता है किसी criminal court में एक प्रिंसिपल जज होगा जो कि कहलाएगा क्या? सेशन जज। लेकिन काम बहुत ज्यादा है तो ऐसे में एडिशनल सेशन जज, जिसके अगेंस्ट कौन सेशन जज उनको काम बांट देगा कि आप ये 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 काम देखेंगे या इन इन मैटर्स को देखेंगे, जो कि माना जाता है इक्विवेलेंट किसके? सेशन जज के। यानी कि सेशंस कोर्ट के अंदर दो जज कौन से हुए? सेशंस जज और एक एडिशनल सेशन जज, जो आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या आप किसी और एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन में देखेंगे तो आपको इस तरह के एडिशनल पद दिखेंगे। ठीक है सर। उनके नीचे काम कौन करता है? उनके नीचे काम करते हैं असिस्टेंट सेशन जज, यानी कि एडिशनल से नीचे, सेशन जज से भी नीचे, लेकिन सी जे एम यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट से ऊपर काम करते हैं, ये होते हैं असिस्टेंट सेशंस जज। ठीक है सर। इनके नीचे काम कौन करता है? इनके नीचे दो पैरेलल लोग काम करते हैं, चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट। ये दोनों के दोनों सेम है, जगह का फर्क है। कैसे? सेक्शन एट सी आर पी सी का कौन सा सेक्शन? सेक्शन एट सी आर पी सी किस बारे में बात करता है सर सेक्शन एट? वो हमें यह बताता है कि कोई एरिया मेट्रोपॉलिटन एरिया कब कहलाएगा। जब भी किसी एरिया का पॉपुलेशन टेन लाख यानी कि वन मिलियन से ज्यादा हो जाएगा तब वो एरिया हो जाएगा मेट्रोपॉलिटन, और तब वहां के जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट हैं वो क्या कहलाने लगेंगे, चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। यानी कि चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट दोनों सेम है, बस जगह का फर्क है, यानी ये दो एंटिटीज हो गई। चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के नीचे काम कौन कर रहा है? मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट स्पेशल और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। यानी कि जहां पे हम जुडिशियल मजिस्ट्रेट में देखते हैं फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास, ऐसा नहीं है, यहां पे केवल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट होता है और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के साथ साथ एक मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट स्पेशल में भी बनाया जा सकता है अगर सरकार को ठीक लगे तो। इसमें कोई फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास नहीं होगा। अब बात करते हैं यहां पे, यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, यानी कि जो नॉर्मली पॉपुलेटेड एरिया है वहां पे कौन होगा। तो ऐसे एरिया में चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के नीचे मे भी बनाया जा सकता है कौन, एक सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट। जैसा कि आपको पता है एस डी एम होता है कई एरियाज में, वैसे ही किसी सब डिवीजन एरिया के लिए मे बी, एक बार ध्यान रखिएगा, शैल नहीं कह रहा हूं मैं, मे कह रहा हूं, मे बी बनाया जा सकता है क्या, एक सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो उस एरिया के जुडिशियल मजिस्ट्रेट के मैटर्स को देखेगा। ठीक है सर। अब इसके नीचे काम कौन करेगा? इसके नीचे काम करेंगे जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास और जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास। ये आपको यहां दिख गया, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास और जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास। ये स्पेशल क्या है? तो स्पेशल केसेस में judicial magistrate first class special और special judicial magistrate second class को भी बनाया जा सकता है। लेकिन अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है जानना कि जे एम एफ सी और जे एम एस सी। जे एम एफ सी कौन है? जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास और जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास है जे एम एस सी, और इन दोनों में ही स्पेशल मजिस्ट्रेट्स बनाए जा सकते हैं। ठीक है सर, हमें समझ में आ गया। अब और क्या जानना है हमें, कौन कितना सेंटेंस पास कर सकता है। सबसे पहले हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट जैसा हमें पता है बत्तीस में रिट करता है और हाई कोर्ट दो सौ छब्बीस में रिट जुरिस्डिक्शन उसका आता है। लेकिन हम बात कर रहे हैं criminal court की, तो criminal court में कौन कितनी सजाएं दे सकता है। सुप्रीम कोर्ट के बारे में कोई शक की बात ही नहीं है कि एनी सेंटेंस, यानी कि कोई भी सेंटेंस जो लॉ में दिया है वो सुप्रीम कोर्ट भी दे सकती है और हाई कोर्ट भी दे सकती है। ठीक है सर, ये हमें क्लियर है। अब बात आती है सेशंस कोर्ट की। सेशंस कोर्ट में कितनी सजाएं दे सकती है? सेशंस कोर्ट भी, और सेशंस कोर्ट में कौन आता है? सेशन जज और एडिशनल सेशन जज दोनों, यानी कि ये दोनों मिलकर कितनी सजाएं दे सकते हैं? Any sentence. इसका मतलब क्या हुआ? एनी सेंटेंस ये दोनों भी दे सकते हैं। लेकिन मैं आपको अगली स्लाइड पे लेके जाऊंगा जो कि यहां पे आपको लिखा दिख जाएगा तीन सौ अड़सठ। ये क्या कह रहा है कि जब कभी भी, एक यहां पे एक्सेप्शन हम लिखेंगे तीन सौ अड़सठ का, जो कि कह रहा है कि जब कभी भी कोई सजा सजाए मौत होगी या क्या होगी, डेथ पेनाल्टी होगी तो तीन सौ अड़सठ जो सेक्शन है उसके अंडर में उसको कंफर्मेशन लेना पड़ेगा। किससे? हाई कोर्ट से। ये देखिए ये आगे यहाँ लिखा हुआ है, इसमें भी हम जाएंगे, लेकिन अंडर सेक्शन तीन सौ अड़सठ क्या करना होगा? Any sentence authorised by law, sentence of death के केस में कंफर्मेशन लेना होगा हाई कोर्ट से, यानी कि सेशंस कोर्ट, यानी कि सेशन जज और एडिशनल सेशन जज कोई भी सजा दे सकते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि वो वो सजा को देंगे अगर वो डेथ से रिलेटेड है तो उनको हाई कोर्ट से पहले कंफर्मेशन लेना होगा। यहां तक सर पूरा का पूरा पॉइंट हमारा क्लियर है। ठीक है सर, अगर वहां से हमारा पूरा का पूरा पॉइंट क्लियर हो गया है तो अब हम आते हैं यहाँ पे। उससे पहले हम यहाँ पे इरेज कर लेते हैं ताकि आपको डाउट ना हो। अब सर ये जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट हैं ये कितनी कितनी सजाएं दे सकते हैं? असिस्टेंट सेशन जज, असिस्टेंट सेशन जज की बात करें तो ये कितनी सजा दे सकते हैं? ये सजा दे सकते हैं अप टू टेन इयर्स। इसको ध्यान रखिए, दस साल तक की सजा कौन दे सकता है? असिस्टेंट सेशन जज। दस साल का नंबर एक ही है तो आपको याद करने में आसानी होगा। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट यानी कि सी जे एम के बदला लेवल का ये पद है जो कि है चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, ये कितनी सजा दे सकते हैं? ये दे सकते हैं अप टू सेवन इयर्स, सात साल तक की सजा ये दे सकते हैं, और ये भी दे सकते हैं सेवन इयर्स तक का सजा और साथ में फाइन ऐड कर सकते हैं। अब इसमें क्या दिया हुआ है? मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट जो नॉर्मल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट हैं ये किसके बराबर होते हैं? जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के। और ये सजा कितनी दे सकते हैं? ये सजा दे सकते हैं तीन साल, थ्री इयर्स, और साथ में फाइन कितना? फाइन दे सकते हैं ये अप टू टेन थाउजेंड, यानी टेन के दस हजार तक का फाइन एक मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट दे सकते हैं। इन्हीं में जो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट होते हैं उनको स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट का टाइटल दिया जाता है। तो यानी कि ये सेम कंडीशन इंप्लाई हो जाएगी यहां पे भी। अब आगे बढ़ते हैं, अब हम आगे जुडिशियल मजिस्ट्रेट के अंडर में यानी कि सी जे एम यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के अंडर में कौन कौन काम कर रहा है। तो यहाँ सब डिविजनल मजिस्ट्रेट है, सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट, इनको यहाँ पे थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं क्योंकि मेरा सवाल इन्हीं से रिलेटेड है। पहले नीचे देख लेते हैं। जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास कितनी सजा दे सकते हैं? जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो हमने वहां देखा था थ्री इयर्स और फाइन जो कि कितना हो सकता है टेन थाउजेंड तक का। स्पेशल जो है वो यही लोग बनते हैं इसलिए ये लोग भी सेम सजा दे सकते हैं। जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास ये कितना दे सकते हैं? केवल एक साल तक की सजा और साथ ही साथ पांच हजार तक का फाइन, यानी कि only one thousand five thousand rupees of fine and only one year of maximum punishment. और यही सेम चीज इंप्लाई हो जाती है किसके पास? स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास। ठीक है सर, ये वाला पॉइंट तो हम समझ गए, लेकिन अब एक बात बताइए, यहां जो हम पढ़ रहे थे स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट, यानी कि ये जो हमने sub sorry sub divisional judicial magistrate जो हमने पढ़ा, मुझे एक बार आप इसमें बताइए कि इसकी सजा कहीं क्यों नहीं दी हुई है? इसकी सजा क्यों नहीं दी गई है मैं आपको बताता हूं। आपको रिफर करना है सेक्शन ट्वेल्व का sub clause three. Section twelve के सब क्लॉज थ्री में जब आप जाएंगे तो आपको वहां पढ़ने मिलेगा कि सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट कौन होता है। सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट वो इंसान है जो कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास था, उसको स्पेशल ऑर्डर से या नोटिफिकेशन से गवर्नमेंट ने क्या डिक्लेयर कर दिया, सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट, यानी कि वो उस सब डिवीजन के जुडिशियल मजिस्ट्रेट का कार्यभार संभालेगा। तो उसके पास पावर भी नेचुरली कौन सी हुई, उसके पास पावर होगी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास थी, यानी कि जो पावर कितनी है, तीन साल तक की सजा और दस हजार रुपए तक का फाइन। इतना आपने अभी तक समझ लिया। अब हम बढ़ते हैं अगली स्लाइड पे, जहां हम सेक्शन से समझेंगे कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे देखते जाइए, सुप्रीम कोर्ट हमने पढ़ा था कितनी सजा दे सकता है, any sentence authorised by law. Authorised by law का मतलब बहुत ज्यादा गहरा है, इसको आपके अपने दिमाग में बना लेना है। एनी सेंटेंस अगर लिख देते तो उसका मतलब क्या था, सुप्रीम कोर्ट क्या ये बोल सकती है कि इसको उठाओ और बिल्डिंग से नीचे फेंक दो, ये इसकी सजा है? नहीं, जो हमारा कानून जिसकी इजाजत देता है, जो हमारे लॉ में ऑथराइज्ड है, केवल वही सजा उसको दी जा सकती है। ठीक है, any sentence authorised by law. High court, high court की पावर क्या दी हुई है, सेक्शन अट्ठाईस सब क्लॉज वन में अगर आप देखेंगे तो वहां क्या लिखा हुआ है, any sentence authorised by law, यानी कि सेम चीज टेली हो गई। लेकिन यहां पे सर सेक्शन क्यों नहीं लिखा है सुप्रीम कोर्ट का? क्योंकि ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट का नहीं है criminal court में। सुप्रीम कोर्ट कोई ओरिजिनल आपके जुरिस्डिक्शन की criminal court नहीं है, वहां केवल अपील जाती है और वो कितनी सजा दे सकती है वो यहाँ पे लिखा हुआ है। सेशन जज, जिसके अंदर कौन आते हैं, सेशन सेशंस कोर्ट, जिसके अंदर आते हैं सेशंस जज और एडिशनल सेशन जज, ये सजा कितनी दे सकते हैं, अट्ठाईस सब क्लॉज टू के अंडर में any sentence authorised by law यहां तक। लेकिन अगर डेथ की पेनाल्टी हुई है, जो कि यहां पे लिखा हुआ है, अगर डेथ की बात हो रही है तो इनको कहां आना पड़ेगा, सेक्शन तीन सौ अड़सठ के अंडर में आना पड़ेगा और कंफर्मेशन लेना पड़ेगा किससे, हाई कोर्ट से लेना पड़ेगा। इसका मैं आपको बता देता हूं, सेक्शन अट्ठाईस सी आर पी सी को देखिएगा और चैप्टर अट्ठाईस सी आर पी सी को देखिएगा, आपके दिमाग में सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ठीक है सर। असिस्टेंट सेशन जज अट्ठाईस सब क्लॉज थ्री में, अट्ठाईस सब क्लॉज थ्री में कितना दिया हुआ है, टेन ईयर्स की पनिशमेंट दे सकते हैं सर। ठीक है, और साथ ही साथ फाइन इंपोज कर सकते हैं, फाइन का कोई अपर लिमिट डिसाइडेड नहीं है। चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, यानी कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट सेम एरिया के लोग होते हैं, इसलिए हमें डाउट की जरूरत नहीं है। उनतीस क्लॉज वन किसके लिए, जुडिशियल मजिस्ट्रेट के लिए, और उनतीस क्लॉज फोर किसके लिए, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के लिए। बेयर एक्ट को पढ़ेंगे तो उसमें आपको दिख जाएगा, वो कह रहा है सेम एज जुडिशियल मजिस्ट्रेट। अब हम अगला देखते हैं, अगला किसके बारे में बात कर रहा है, अगला बात कर रहा है judicial magistrate of first class और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बारे में, यानी कि जे एम एफ सी जो होता है जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, उसी के लेवल पे होता है मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। तो वो कितनी सजा दे सकते हैं, वो सेक्शन उनतीस सब क्लॉज टू में और उनतीस सब क्लॉज फोर में दे सकते हैं, imprisonment up to three years and fine up to ten thousand, जो मैंने आपको पीछे बताया था। और आखिरी में कौन बचा, judicial magistrate of second class, जो कि दे सकते हैं उनतीस सब क्लॉज थ्री में कितना, वन ईयर और फाइव थाउजेंड तक का फाइन, एक साल तक की मैक्सिमम पनिशमेंट और पांच हजार रुपए तक का फाइन। अब आपको एक बात ये समझनी है कि मैं ये बात आपको क्यों बता रहा हूं, यहां पे कंफ्यूजन आपको कहां हो सकता है, क्योंकि हो सकता है आपके दिमाग में क्लियर हो। तो सबसे पहली चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है टेबल।
ये जो टेबल है ये अगर आपको पता है, यानी कि यहाँ पे अट्ठाईस और उनतीस तक की बात करी गई है, असिस्टेंट सेशन जज तक बात हुई है अट्ठाईस में, और उनतीस में कहाँ बात हुई है, वो बात करी गई है जितने भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट आते हैं, यानी सी जे एम और उसके नीचे के मजिस्ट्रेट्स। पहली चीज तो आपको ध्यान रखनी है ये टेबल, और सेकंड चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो है पिछले स्लाइड में अगर हम जाके देखें, ये ये जो नाम है सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट, ये जो नाम है special judicial magistrate first class, ये जो स्पेशल आता है सब आता है, इसके लिए कोई सेक्शन में स्पेशली डिफाइन नहीं है। और बच्चा क्वेश्चन को देखते ही घबरा जाता है कि अरे अब मैं क्या करूं। स्पेशल जिसके आगे भी लगा हुआ है, जो उस मजिस्ट्रेट की जो रियल पावर है, यानी कि अगर वो सिर्फ जे एम एफ सी होता जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, तो स्पेशल की पावर भी उतनी होगी जितनी उसके पास है। और अगर सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट का क्वेश्चन आता है, ये तो कहीं पे भी नहीं दिया हुआ है, तो आपको कौन सा सेक्शन ध्यान रखना है, सेक्शन ट्वेल्व का सब क्लॉज थ्री, जो कि किस बारे में बात करता है, जो कि बताता है आपको इस बारे में कि जो सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट है वो कोई जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास ही होगा। तो यहां आपका डाउट I hope clear हो गया हो। अगर अभी भी कोई क्वेरी रह गई हो, अभी भी कोई डाउट हो, तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अभी के लिए वीडियो के लिए सिर्फ आपके लिए इतना ही था। अभी वीडियो को हम यहां एंड करते हैं एंड I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे वीडियोस के साथ जुड़े रह सकते हैं। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।